Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइस जो पहले वीडियो में मैंने ये साइड मांग टीका बनाया था, तो आज उसी के ही जैसा नेकलेस बनाएंगे। तो नेकलेस बनाने के लिए यहाँ मैंने थिन कार्डबोर्ड शीट ली है एंड ये सर्कल वाले स्टोन लिए हैं। तो थिन कार्डबोर्ड शीट के ऊपर मैं यहाँ पे ग्लू लगा के ये सर्कल वाले स्टोन इस पर ग्लू कर दूँगी। फिर यहाँ पे मैं ये वाटर ड्रॉप शेप के स्टोन्स लूँगी एंड जो मैंने सर्कल वाला स्टोन्स मैंने चिपकाया है उसके साइड में ग्लू लगा के ये वाटर ड्रॉप शेप के स्टोन्स लगाऊंगी मैं। तो गाइस पूरे सर्कल में इस तरह से ये लगाने हैं। फिर ये लगाने के बाद गाइस ये कुछ इस तरह से लगेगा, हमारे फ्लावर बन जाएगा। फिर उसके साइड में पेंसिल से हमें नेकलेस का शेप ड्रॉ करना है। तो जैसे मैं ड्रॉ कर रही हूँ आप देख सकते हैं गाइस, आपको वीडियो में शो हो रहा है। एंड गाइज ये इस तरह से ड्रॉ करने के बाद गाइज इसको ऐसे कट कर लेंगे, जैसा कि आपको वीडियो में मैं शो कर रही हूँ। तो गाइज दोनों साइड से ऐसे कट करने के बाद गाइज यहाँ जो हमने ये थिन कार्डबोर्ड शीट कट की है उसमें हम ये वाटर ड्रॉप शेप के स्टोन्स लगाएंगे। तो पहले यहाँ पे इसमें पूरे में ग्लू लगाना है भर भर के। तो यहाँ पे ये बहुत सारे ग्लू मैंने लगा दिया और फिर ये स्टोन्स मैं इसमें लगाना स्टार्ट करूँगी। तो गाइस कुछ इस तरह से मैं ये स्टोन्स इन सभी में लगा दूँगी एंड जहाँ जहाँ जितने जितने स्टोन्स आएंगे उसके हिसाब से ही लगाना है। तो ये दोनों साइड मैंने लगा दिए हैं कुछ इस तरह से। फिर गाइस मैं ले रही हूँ यहाँ पे जरकन वाले स्टोन। तो फिर जो फ्लावर के बीच में हमें थिन कार्डबोर्ड शीट दिख रही है एक्स्ट्रा, तो उसके यहाँ पे हम लगाएंगे ये जरकन वाले स्टोन। तो ये इस तरह से लगाने से गाइज हमारी थिन कार्डबोर्ड शीट भी छुप जाएगी और इस नेकलेस में बहुत ही अच्छा डायमंड वाला वो आएगा लुक। तो इस तरह से ही ये पूरे इसमें लगा दिए मैंने सर्कल में। एंड सर्कल में लगाने के बाद गाइज यहाँ भी जो थिन कार्डबोर्ड शीट दिख रही है उसमें भी हम यहाँ पे ये ग्लू लगाएंगे एंड ये जरकन वाले स्टोन लगाना स्टार्ट करेंगे। तो जैसा कि वीडियो में शो हो रहा है। एंड गाइज ये पूरे जरकन लगाने हैं दोनों साइड में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्लावर के दोनों साइड लगाने हैं जरकन और जो जो स्टोन्स के बीच में जगह दिख रही है वहाँ सब जगह लगाएंगे। एंड गाइज आप देख सकते हैं ये सभी में मैंने लगा दिए हैं। और गाइज ये जरकन वाले स्टोन्स लगाने से ये हमारे डायमंड वाले नेकलेस का इसमें थोड़ा लुक आएगा। एंड उसको फिर बैक साइड में इसके पूरे में हमें ग्लू लगाना है। तो इसमें थिन कार्डबोर्ड शीट में बैक साइड में पूरे में ग्लू लगाने के बाद यहाँ मैं वायर ले रही हूँ। तो वायर से मैं यहाँ पे आई पिन बना रही हूँ। तो वायर के एंड को कफ करेंगे एंड जितनी लेंथ हमें चाहिए आई पिन की उसके हिसाब से इसको कट कर लेंगे।
तो
गाइज ये वायर को इस तरह से कट करने के बाद गाइज ऐसे ही मैंने बहुत सारी आई पिन बना ली है। एंड जहाँ हमने ग्लू लगाया है तो नीचे की साइड इसको छोड़ते हुए आई पिन को इसको इस पर ग्लू करेंगे। पूरे नेकलेस पर हमें आई पिन ग्लू करनी है। तो इस तरह से मैंने सारे लगा लिए हैं।
और
गाइज I pin लगाने के बाद यहाँ आई पिन को कवर करने के लिए यहाँ मैंने pepper लिया है जो कि मैंने इसके साइज़ का कट कर लिया एंड उसके ऊपर ग्लू लगा के ये थिन कार्डबोर्ड शीट पे जो हमने आई पिन लगाई है इसको इस pepper से कवर कर देंगे।
तो गाइज इस तरह से इसको मैंने कवर कर दिया है और ये कुछ इस तरह से लग रहा है। फिर अब हमने जो आई पिन लगाई है उसमें हम हैंग करेंगे पर्ल वाले बीड्स। तो यहाँ मैंने मिनी जंप रिंग ली है एंड मैंने मिनी मिनी पर्ल बीड्स लिए हैं। तो इस जंप रिंग में ये बीड्स डाल के कुछ इस तरह से फिर ये लगेगा। एंड जो हमने आई पिन लिए हैं तो उन आई पिन्स में इनको लगा देंगे, हैंग कर देंगे और जंप रिंग को टाइटली बंद कर देंगे जंप रिंग को। एंड बंद करने के बाद गाइज इसी तरह से सारे में मैंने लगा दिए हैं ये बीड्स गाइज। फिर उसके बाद ये जो हमारी फर्स्ट वाली आई पिन है इसमें यहाँ पे मैं ये प्लास्टिक थ्रेड बांध रही हूँ जो कि ट्रांसलेटर होता है। ये थ्रेड आप चाहें तो नॉर्मल वाले थ्रेड का भी यूज़ कर सकते हैं। एंड उसके दूसरे साइड में ये पर्ल वाले बीड्स डालना स्टार्ट करूँगी। ये वही वाले मिनी बीड्स हैं जो मैंने यहाँ पे नीचे हैंग किए हैं। तो इसी से मैंने इसकी चेन भी बना ली है और दूसरे साइड में not tie कर दिया है। और गाइज़ ये हमारा नेकलेस बन के रेडी हो गया। और कैसा लगा आपको कमेंट करके बताना। एंड वीडियो पसंद नहीं हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching, bye bye.